आजी सर आज Honorable Court ने ये निर्देश दिया है कि साथ दिन के अंदर अंदर जो शंबू बॉर्डर के बेरिकेटिंग है उसको हटा दिया जाए इसके साथ हर्याना सरकार और पंजाब सरकार दोनों को निर्देश दिये हैं कि Law and Order को मेंटेन रखा जाए और इसके इलावा हमारे सीनियर आफिसर मिस्टर सतीश बालन जी हैं जो कमिशनर और पुलिस जजजर हैं उनको नॉमिनेट कर दिया गया है शुपकरन के केस में आगे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए सर अभी सी एफ एसल रिपोर्ट आ गया है सारी ही इन्वेस्टिगेशन अब साइटी करेगी हैड़िट बाई मिस्टर सतीश बालन सर अगर किसान बैठे रहते हैं वो पंजाब की तरफ बैठे हैं वो पंजाब गॉर्मन आपको बता पाएगी क्योंकि वो बैठे जो हैं वो अड्मिटेड फैक्ट है पंजाब की तरफ है हर्याना की तरफ है अगर लॉइंड ओर्टर खराब होता है तो दोनों ही स्टेट्स को निर्देश हैं उसको मिंटेन करना है तो वटवर एक्षिन इस रिक्वाइड दी एड डैट पॉंट आफ टाइम विल बी टेकन इन अकॉर्ड़ने विद लॉइज पते आले जीरो एफ आई यार जिन्नू हर्याना गॉर्मन नूँ पे इजदिता गया सी क्योंकि कमेटी ने रिपोर्ट देती कि ये जड़ा वाक्या हर्याना दे दाता सिंग वाला पिंड विच होया है ठीक है जी उस अधार ते कोट ने ए निर्देश दिते सी पिछली वार कि ए जड़ा इन वेस्टिगेशन क्योंकि ये अकरन सर्याना चोई ये दी इन्वेस्टिगेशन हर्याना पुलिस ही करेगी ते हर्याना पुलिस नो ए कहा किया गया सी कि तीन सीनियर आई पिएस ओफिसर्स दे नाम दिते जान जिना विचो कोट एक अफसर नो एसाइटी इन्वेस्टिगेशन करन लई चुनेगी वन आज जैसी तिन नाम दिते जिदे विचो मिस्टर सतीश बालान जो आई जी कमिशनर और पुलिस चजर रह गया उना नो नू नो मिनेट कर देता है शुब करन वाली एफ़ यार चे इन्वेस्टिगेशन करन लई मेरी याचिका यह थी कि किसान अपना MSP के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं जो कि उनका जो कि उनके राइट तू प्रोफेशन के अंडर आता है और उनका राइट बनता है कि वो अपने फसलों का minimum sport prize लें और उनको सारे राइट हैं प्रोटेस्ट करने के तो मैंने सबसे पहले याचिका यह डाली फिर कुछ किसानों के खिलाफ पड़ी फिर कुछ साथ में पड़ी वो मेरी पेटीशन के साथ जद साब ने अटैच कर दी थी बट पिछली 28 मही की तारीक को मैंने बहस की कि शंबू बोर्डर पे जो शंबू बोर्डर जो पिछले 6 महीने से बंद है इस इसके उपर स्टेट ओफ हरियाना ने अबजेक्ट किया कि यह पार्शली खुला है नैशनल हाईवे उसको हमने काउंटर करते हुए बोला कि यह कोई खुला नहीं है मेरे पास फिजिकल एविडेंस था तो हमने वो पेश किया उसके बाद जद साब ने स्टेटस सी किया बा तो मेर एकसर साइजिंग ओफ फंटामेंटल राइट बाइ सम्सीटिजन जैनोट बी एकनोट बीकंसीड़ेंस वोइलेशन ओफ पब्लीक ओडर और देविल वोइलेट दा पब्लीक ओडर तो हमने इसको काउंटर किया कि यह सीटिजन ओफ इंडिया अंडर आर्टिकल वन इवन इफ इस अजूम्ड देट आर्ड़ फार्मर ओफ पंजाब ओंली देव ओल दा राइट तो मूव जानेगा तो आज जट साब ने कॉंस्टिजन की प्रोविजन और फैक्स को कॉंसीडर करते हुए यह ओडर पास किया की यह शंबूब ओडर एक हफते के अंदर अंद इसको खोल दिया जाए तो क्या किसानों के लिए भी विए जा सकते हैं पुला के यह बूडर बंद कर रुख है पंजाब किसानों ने पंजाब में उसको मैंने उपोस किया कि पंजाब के किसानों ने यह स्टेट ऑफ हर्याना ने बाड़ी vedl gift लगा give provision प्रूवी अफ ये स्टेट ओफ हरियाना ने बंद गर रख है ना कि किसानों ने तो इस पे जद साब ने स्टेट ओफ पंजाब को सिर्फ इतनी बात बोली है कि स्टेट ओफ पंजाब एंशोर करेगा कि इसमें free flow of traffic है जो की जो की बहुत ही वाजीब सी बात है अगर आप खोल दोगे तो किस